Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो सेशन में आपका Letter Series. लास्ट जो reasoning का सेशन था उसमें हम लोगों ने नंबर सीरीज की कंप्लीट कंसेप्ट हमने डिस्कस करा था विद MCQs. आज हम लोग Letter Series का सेम पैटर्न में डिस्कशन करेंगे थ्रू MCQs. आपको यहाँ पे स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, S C D T E F U G F next series आपसे पूछी गई है और डब्ल्यू के एल उसके नेक्स्ट सीरीज है। तो क्या होगा इससे नेक्स्ट पैटर्न? अगर आप लोगों ने ये जो मेरी reasoning की सीरीज थी वो आप लोगों ने देख रखी होगी, ट्रिक के साथ जो मैंने समझाया था, कंसेप्ट प्लस ट्रिक्स दी थी आपको, वो प्लेलिस्ट भी एक बार बेसिक reasoning जो मैंने वहाँ पे करवाए थे वहाँ सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। तो अगर वो किसी ने पढ़ा होगा तो वो ईजिली आंसर लगा देगा ऑप्शन सी पे, ठीक है। C D E F G H I J, okay, K L, seriously ये सीरीज जो थी कंटिन्यूस चल रही थी, ओके, क्लियर है। और अगर स्टार्टिंग का वर्ड लेंगे तो S T U V W X Y Z, clear है। अब Letter Series स्टार्ट करने से पहले, ठीक है, reasoning की आपको पता है ये सब, तो ये बार बार नहीं दोहराऊंगा मैं आपके लिए, क्लियर। अब नेक्स्ट यहाँ पे Letter Series स्टार्ट करने से पहले या Letter Series पढ़ने से पहले आपको एक चीज़ क्या कंफर्म होनी चाहिए, एक चीज़ याद होना चाहिए, क्या भाई, आपके जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं, ठीक है, अल्फ़ाबेट्स कितने हैं, 26, तो 26 के 26 अल्फ़ाबेट्स के आपको याद होने चाहिए। अब अचानक से मैं बोलूं आपको आर कौन से नंबर पे आता है तो आपको पता होना चाहिए भाई 18, ठीक है। अब मैं बोलूं एस तो आपको याद हो गया 19, क्लियर है। अब सीरीज को, ये अल्फ़ाबेट्स को एक शॉर्ट ट्रिक सभी को ये पता ही होगी, E J O T Y, clear. ई ज्योति आप सभी ने Letter Series के लिए याद कर रखा होगा, 5, 10, 15, 20 एंड 25। देखो फर्स्ट फोर जो होते हैं आपके A B C and D, ये नंबर तो किसी को याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्यों, सभी को पता होते हैं। लास्ट के जो चार होते हैं ये भी आपको याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, W X Y and Z. कैसे, लास्ट वाले तो कभी-कभी बच्चे भूल जाते हैं, फिर वो उंगलियों पे गिनना शुरू कर देते हैं एग्जाम में और आपका टाइम वेस्ट हो जाता है। क्लियर है भाई, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट, ये लास्ट के स्टार्टिंग के चार तो आप कभी नहीं भूलेंगे, ये आपको कैसे याद रखना है, जेड आपको पता है लास्ट है 26, इससे आपको आइडिया हो जाएगा ये, क्लियर है। वाई का, वाई का एजियोटी आपका 25 आ रहा है तो यहां से आपको वाई भी क्लियर हो जाएगा। Next one is X, X कौन से नंबर पे आ जाता है आपके 24, क्लियर, 24 नंबर पे आता है कौन आपका एक्स। तो एक्स की कितनी लेग्स हैं, ये 1 2 3 4, तो 4, 24, ऐसे आप इसको एक्स को याद कर सकते हैं। नेक्स्ट आ गया आपके पास क्या भाई, डब्ल्यू। तो डब्ल्यू जो है आपका, इसको अगर हम लोग रिवर्स करें इस तरीके से लिखें तो आपका 3 नहीं दिखता ये आपका, ठीक है, ये आपका थ्री होता है। अगर इसको हम लोग रिवर्स करके लिखें तो थ्री के आगे टू लगा दो, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा आपका डब्ल्यू। क्लियर है? अब अठारह उन्नीस ये आपको कैसे याद रखना है भाई, इंग्लिश में बोलो इसको, ठीक, क्या बोलो, आपके अठारह के स्पेलिंग क्या होते हैं, A T H A R R A H, अठारह, ठीक है, तो अठारह से आपको आर याद रखना है, अठारह अठारह, ठीक है। उन्नीस U N I S S S, ये क्या हो गया उन्नीस, उन्नीस मतलब के एस। क्लियर है? ये कुछ शॉर्ट ट्रिक्स थी जो आपको याद रखनी है, बार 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 जब आप रिपीट करेंगे तो आपको ये सारी याद हो जाएंगी। ठीक है भाई, क्लियर है? <clears throat> ओके, चलो अब करते हैं स्टार्ट हमारा आज का सेशन। ठीक है, चलिए भाई क्वेश्चन देखो भाई, आपके पास सीक्वेंस दे रखा है, ठीक है, S C D, okay, T E F, U G H and next आपको क्वेश्चन मार्क है, आपको बताना है क्या सीरीज आएगी, and last one is W K L. Yes बताओ, तो ये क्वेश्चन ही हमने अभी ऊपर डिस्कस करा है, तो आप सभी को पता चल गया है अब इसका आंसर क्या होने वाला है, that is option C V I G. अब स्क्रीन पे हम लोगों ने ये देख लिया था। पहले ये हमारी दो अल्टरनेट सीरीज बन रही हैं, एक तो यहाँ पे S T U V and W, ये सीरीज बनेगी फर्स्ट अल्फाबेट की जो फर्स्ट लेटर है। नेक्स्ट जो है वो आपको डबल में है, C D E F G H और नेक्स्ट आपके पास आएगा आई जी, तो वी आई जे आपका होगा correct answer. Clear, V I G ये आपकी सीरीज बन जाएगी करेक्ट। ठीक है, तो ऑप्शन सी हो गया हमारा करेक्ट आंसर भाई। क्लियर है? चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड पे। यस, ये थोड़ा सा आपको ट्रिकी लगेगा, जिसके लिए Letter Series थोड़ी सी मुश्किल लगेगी, जो पहली बार पढ़ रहा है और जिनने पढ़ रखा है वो तो अभी तक आंसर भी दे चुके होंगे। Yes, B two C D, next आपसे पूछेगी ये सेकंड सीरीज क्या है, B C D four, B five C D, B C six D. Clear? अब एक चीज तो हमें कॉमन लग रही है सर, क्या बी सी डी तो होगा ही होगा, ठीक है, क्यों, हर एक में आपको बी सी डी कॉमन देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे गेम जो चल रही है वो आपकी लेटर्स की चल रही है, तो कंटिन्यू लेटर टू, यहाँ पे थ्री होना चाहिए, फोर फाइव सिक्स, तो आपका क्या होगा। अब मेन दिमाग कहाँ लगाना है कि थ्री आएगा कहाँ, B C three D, okay, B C three D आपका होगा, बी के साथ टू, सी के साथ थ्री, डी के साथ फोर, बी के साथ फाइव, सी के साथ सिक्स और डी के साथ सेवन आएगा नेक्स्ट आपका। क्लियर है? ऐसे आपके नंबर जो है वो बढ़ते जा रहे हैं, तो ये होगा आपका correct answer B C three D, तो ऑप्शन बी है आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर भाई। क्लियर है? समझ आई? बहुत इजी क्वेश्चन है, विद इन सेकंड्स आप देख के ही आंसर कर दोगे अगर आप लोगों ने थोड़ा सा ध्यान दिया हो जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। क्लियर है? अब ये क्वेश्चन देखो भाई, यस, बहुत इजी क्वेश्चन है, देखने में आपको थोड़ा सा टफ लग सकता है। यस, देखो भाई यहाँ F G H I and J, ठीक है। नेक्स्ट सीरीज आपको देखने की जरूरत ही नहीं है, क्यों? आपको पता चल गया जे और ए आपका सभी में कॉमन है। क्लियर है, ए आपका सभी में कॉमन है, तो जे ए। अब नेक्स्ट आपके पास क्या होगा, ये जे ए के है आपका correct answer, J A and K. Clear है। अब आपको ये लास्ट अगर यहाँ पे बोलो सर ये जे ए तो यहाँ पे भी था, तो ये क्यों नहीं होगा हमारा आंसर, ठीक है। तो अब यहाँ से लास्ट सीरीज आप लोग देख लो, यहाँ पे देखो मिडिल लेटर्स जो है वो स्टैटिक है आपके पास ए फर्स्ट और थर्ड लेटर जो है, ठीक है, फर्स्ट और थर्ड लेटर पे आपको कंसंट्रेट करना है। थर्ड लेटर आपका क्या कर रहा है भाई, फर्स्ट लेटर अल्फाबेट का कंटिन्यूअस है और सेकंड एंड फोर्थ सेगमेंट जो है आपकी रिहर्सल, रिहर्स, रिवर्सल हो रही है, उसमें क्या हो रहा है, सेकंड एंड फोर्थ जो होगी वो आपकी रिवर्स हो रही है, तो that's why आपका मिसिंग लेटर जो वो बिगिन होगा न्यू लेटर से, that's why J A K. Clear है, जे ए के आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। क्लियर। चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ पे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन फोर क्या कर रहा है, E L F A G L H A I L J A M L N A. एक चीज हमें सर कॉमन दिख रही है, पहला लेटर then L, दूसरा letter then A, L A तो सभी में कॉमन है। क्लियर है, और ऑप्शन में भी हमें एल ए सभी में कॉमन है। ठीक है, अब यहाँ हमें पहचानना है कि भाई फर्स्ट सीरीज हमें क्या कह रही है। ठीक है, E then F G then H I then J, ठीक है, then J K L. Okay, यहां से हमें क्या समझ आ रहा है कि सर हमारे पास क्या हो रहा है मसला यहाँ पे, जे तो then I J and K आएगा यहाँ पे नेक्स्ट। क्लियर, एक एक स्किप हो रहा है। यहाँ पे क्या हुआ, ई के बाद एफ स्किप किया जी आ गया, जी के बाद एच स्किप किया आई आ गया, आई के बाद जे स्किप किया तो के आ गया। हमारा फर्स्ट लेटर तो आपका के होने वाला है, ये हमें क्लियर हो गया है। तो यहाँ आएगा हमारा क्या सर, के आएगा। ओके, अब देख लो के एल के एल, यहाँ दो में है, ये दो तो हमारे गए। क्लियर है। अब लास्ट वाले में क्या कॉमन चीज हमें दिख रही है भाई, नेक्स्ट वाले में एफ जी then H, ठीक है, एफ के बाद जी स्किप, एच, एच के बाद आई स्किप, जे, जे के बाद के स्किप, एल, ठीक है। तो नेक्स्ट इसमें हमारे पास क्या आना चाहिए, एल आना चाहिए। के एल एल ए होगी हमारी अगली सीरीज, तो जो कि है आपकी ऑप्शन डी। क्लियर है, ठीक है। तो ऐसे चल रही थी आपकी ये सीरीज। बहुत इजी क्वेश्चंस आते हैं इसके, कोई इसमें टफ नहीं होता, थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, question fifth, C M M E O O G Q Q K U U, तो क्या होगी नेक्स्ट सीरीज?
यस, अब देखो भाई यहाँ पे तो कोई ये मुझे तो लग रहा है मेरी मदद की जरूरत नहीं है, आप लोगों ने अभी तक क्वेश्चन निकाल लिया होगा। यस देखो भाई C D E F G H I, हमें इतना तो आइडिया हो गया कि पहला होगा आई। क्लियर है? तो जी जी गया गया आ गया और यस दो हमारे पास आ गए भाई यहाँ पे करेक्ट आंसर। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो रहा है, M N O P Q R S, तो हमारी नेक्स्ट सीरीज क्या आएगी, एस आर पी। देखो एम के बाद एन स्किप किया, ई आ गया, ई के बाद पी स्किप किया, क्यू आ गया, ठीक है, की के बाद आर स्किप किया, एस आ गया। ठीक है, हमारा यहाँ पे हो गया करेक्ट। तो यहाँ सिमिलर सेम टू सेम दो चल रही हैं, I S S होगा हमारा आंसर। क्लियर है, ऑप्शन सी हो गया हमारा करेक्ट आंसर भाई। क्लियर है, ठीक है। तो ऐसे आपके स्किप करके चल रहे थे एक एक अल्फाबेट्स को, तो बाकी कुछ भी यहाँ पे नया नहीं हो रहा था। यस, अगेन इस प्रकार का हम क्वेश्चन ऊपर ही करके आए हैं। बताओ भाई क्या होना चाहिए इसका आंसर। यस, यहाँ पे अगर मैं आपको बताऊं भाई क्लियर कि आपको अगर नंबर पे ध्यान नहीं देना है, ठीक है, तो आपको वैसे भी अल्फाबेट्स में चाहे पहला वाला देख लो चाहे दूसरे वाले में देख लो, जेड वाले की सीरीज कंटिन्यू करोगे तो भी आपको आंसर मिल जाएगा, अगर ए वाली सीरीज कंटिन्यू करोगे तो भी आपका आंसर मिल जाएगा। यस, बताओ भाई क्या होना चाहिए इसका आंसर। देखो भाई क्या चल रहा है, जेड वाई एक्स डब्ल्यू, तो क्या आना चाहिए हमारे पास नेक्स्ट। यस, डब्ल्यू तो क्या आना चाहिए हमारे पास नेक्स्ट, वी। क्लियर है, वी होना चाहिए आंसर। तो यहाँ पे वी हमारे तीन ऑप्शंस में है, हमारा एक ही आंसर कटा है अभी तक। क्लियर है, तो नेक्स्ट आपके पास आ गया भाई ऑपोजिट वाला, A B C D E. Clear है, वी ई देख लो भाई, वी ई यहाँ पे भी आपको क्या हो गया, सब में वी ई दे रखा है। अब आपको नंबर वाले में भिड़ना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, नंबर वाले में आपको अटकना पड़ेगा। तो नेक्स्ट आपके पास क्या आएगा, फाइव फोर सिक्स थ्री। अब ये कैसे चल रहा है आपको ये दिमाग लगाना पड़ेगा भाई। देखो यहाँ पे तीन सीरीज में हम लोगों ने क्या देखा कि पहले लेटर्स जो हैं वो आपके क्या हैं, रिवर्स हैं। नेक्स्ट लेटर अल्फाबेट ऑर्डर देखा हमने, बिगिन कर रहे हैं कैसे, ए से, तो ये कंटिन्यू चल रही है। तो नेक्स्ट सीरीज हमारे पास क्या होगी, five four six three seven. Clear, समझ आई, five four six three and seven, ये थी आपकी आ, ये सीरीज, वी ई सेवन हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। क्लियर है, क्वेश्चन सिक्स हो गया क्लियर। चलो भाई बढ़ते हैं अब हमारे एक्सप्लेनेशन आपको साथ में प्रोवाइड कर दूंगा, पीपीटी आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा। क्लियर है, क्वेश्चन सेवन्थ पे आ जाओ भाई। <clears throat> यस, Q P O N M L K J I E D C, तो क्या होना चाहिए यहाँ पे भाई? अगर हम लोग इसको उल्टा पढ़ें, रिवर्स, यहाँ से यहाँ को पढ़ें, एक बार रीड आउट करके देखो, C D E F G H I J K L M N O P Q, तो कुछ भी नहीं था, आपको अंग्रेजी इन्होंने उल्टी लिख के दे दी है भाई, तो आपको नेक्स्ट पकड़ना था एफ जी एच। क्लियर है? तो क्या होगा हमारा? एफ जी एच होगा हमारा करेक्ट आंसर, तो ऑप्शन ए है यहाँ करेक्ट। क्लियर है? इसमें कुछ भी नहीं था, ठीक है, कॉमन सेंस आपकी देख रहे थे ये इस क्वेश्चन में। चलो नेक्स्ट आ जाओ भाई question eighth, J A K K B L L C M M D N, तो नेक्स्ट सीरीज आपकी क्या होनी चाहिए ये आपसे पूछा गया है भाई। यस, हाँ जी बताइए क्या होनी चाहिए अगला हमारी सीरीज। देखो आपको यहाँ पे अगर एक बात बताऊं, जे के एल एम एन, ठीक है, पहला हमारा एन होगा तो यहीं पे हमें मिल गया आंसर, ठीक है। आगे अगर देखें हम लोग A B C D E N E हो गया करेक्ट हमारा, ठीक है। तो नेक्स्ट हम अगर नहीं भी देखें तो भी हमारा आंसर आ चुका है ऑप्शन बी। तीसरी पे आपको जाने की टाइम वेस्ट नहीं करना है, जब आपको दो ही एक आ जाए तो इट्स ओके, देख लो भाई हमारा ऑप्शन में आ रहा है नहीं आ रहा है तो टिक कर लो, फिर भी श्योरिटी के लिए एक बार सेकंड सीरीज भी चेक कर लिया करो, क्लियर, क्योंकि कभी-कभी वो ऑप्शन आपको दूसरे ऑप्शन में भी मिल जाता है कि यार ये गलत तो नहीं हो रहा है मेरे से, तो इसलिए दो चेक करना चाहिए, थर्ड वाला या फोर्थ वाला आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। फिर आप अपना ओ एम आर शीट पे आंसर करिए और नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव हो जाइए। चलो <clears throat> नेक्स्ट आ जाओ भाई, B C B D E D F G F H I H, yes, क्या होगा इसका जवाब? क्वेश्चन नाइन्थ बताइए भाई क्या हो रहा है ये। देखो सिंपल अल्फाबेटिक ऑर्डर चल रहा है यहाँ पे, पहले दो लेटर्स का ऑल सेगमेंट में, ठीक है, B C D E F G H I J K, clear है। अब देख लो भाई जे के किस में आ रहा है, ऑप्शन ए, तो यहीं पे आपका आंसर आ गया है करेक्ट, बाकी तीसरे आपको देखने की जरूरत ही नहीं है भाई, क्लियर है, ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट, ठीक है। तो ये तो सेकंड्स का ऑप्शन भी नहीं था, सिर्फ देखना था और आगे बढ़ना था। यस बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन का answer, P five Q R, P four Q S, P three Q T, P one Q V. अब यहां तो हमें पता चल गया सर कि पी टू आएगा, क्लियर है, क्यों यहां पे क्या हो रहा है, पी वन पी, यहां पी टू आएगा, P three P four P five, ये कंटिन्यू सीरीज चल रही है, इतना तो कॉमन सेंस हमें है सर कि हमने लगा लिया, तो पी टू आपका आएगा, तो पी टू ही आपका आ गया भाई, क्लियर है, बाकी आपको देखने की जरूरत ही नहीं था। यहां देख लेते हैं एक बार, देखो क्यू तो आपको कॉमन है हर जगह पे, क्यू आएगा, R S T U V, clear, P two Q यू है आपका आंसर। तो यही हमें, हमने टिक कर दिया था सिर्फ पी टू को कॉमन लेके। क्लियर है? ठीक है, तो ये थे हमारे आज के 10 question on letter series. Letter series easy होता है, इसलिए मैंने इसके थोड़े ही क-, अ, सवाल रखे थे ताकि आपकी रिवीजन हो जाए हर एक कंसेप्ट की। तो स्टार्टिंग में मैंने आपको छोटे सी एक ट्रिक दे दी थी, वो भी एक बार याद रख लीजिएगा। प्लस अगर आप लोगों को, अ, डीप एनालिसिस चाहिए इस लेक्चर का, तो आप लोग, अ, हमारी जो बेसिक रीजनिंग की क्लासेस थी वो एक बार जाके चेकआउट कर लीजिएगा। हर चीज़ वहाँ पे मैंने कवर करवा रखी है, यहाँ पे भी आप टेंशन ना लो, अ, MCQs के थ्रू सारे पोर्शन आपके रीजनिंग के मैं कवर करवाऊंगा आपके एग्जाम से पहले पहले। ठीक है, तो ये था हमारा Letter Series. कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बता दीजिए नेक्स्ट लेक्चर कौन सी, आ, पोर्शन का चाहिए, तो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर उसी पोर्शन पे लाऊंगा। कल बच्चों ने कमेंट की थी कि सर Letter Series चाहिए नंबर सीरीज के नीचे, तो इस, आ, इस वाली वीडियो के नीचे भी जो सबसे ज़्यादा कमेंट्स होंगे मेरे को, तो उसी पोर्शन के आपके MCQs लाए जाएंगे, चाहे वो मैथ्स का कोई चैप्टर हो, चाहे वो रीजनिंग का कोई पोर्शन हो, तो आपके लिए वो मैं प्रकट कर दूंगा। ठीक है, तो नेक्स्ट आपको एक चीज़ बता दूं मैं भाई, <clears throat> lakes of Jammu and Kashmir, ठीक है, rivers of Jammu and Kashmir, passes of Jammu and Kashmir, ये लेक्चर्स आपको देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, लेक्स ये मैंने अपलोड कर दी है ऑलरेडी, आप लोग देख लीजिएगा। प्लस माउंटेन पासेस ये भी आपको मिल जाएगी अभी, लेक्चर, प्लस रिवर्स, ये जो लेक्चर्स हैं इसमें 20 Best MCQs में ला रहा हूँ, आपकी रिवीजन सीरीज है जीके पोर्शन की। एक चीज़ याद रखना, सिर्फ और सिर्फ जे एंड के नहीं है, ऑल ओवर इंडिया के कंसेप्ट यहाँ पे आपको इन वीडियोस में देखने को मिलेंगे, तो ये वीडियो मिस आउट नहीं कीजिएगा। प्लस आपने बोला था कि सर ऑर्गेनाइजेशंस पे वीडियो लाओ, ऑर्गेनाइजेशन में मैं बेस्ट 50 MCQs, clear, best 50 MCQs already prepare कर रहा हूं। आपकी ये वीडियो भी विद इन, अ, 1 या 2 डेज में आपको मिल जाएगी। International, अ, ऑर्गेनाइजेशन प्लस रीजनल ऑर्गेनाइजेशन दोनों की, क्लियर है, दोनों के ऊपर 50-50 क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर दूंगा, पीपीटी आपको दे दूंगा विद डिटेल। ठीक है, हेडक्वार्टर, अ, उसके बाद, अ, एस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, उसका प्रेसिडेंट कौन है, ये सारी चीज़ें आपको जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वही सब चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएंगी। फालतू में कुछ नहीं बताऊंगा कि इसके इतने, अ, रीजनल हेड्स हैं, इसके इतने ये हैं, नहीं भाई साहब, आपको कुछ नहीं, डीप एनालिसिस नहीं करनी है, आप कोई, अ, इंटरनेशनल रिलेशन के ऊपर बुक नहीं लिखने वाले, थीसिस नहीं लिखने वाले, आपको सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नॉलेज होनी चाहिए, वही मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ताकि आपके एग्जाम में आपने सिर्फ भाई, अ, जो आपकी रिजल्ट की पीडीएफ हो उसमें आपका नाम आ जाए, उतनी आपकी तैयारी मैं करवा दूंगा। बाकी आप घर में लेक्चर के बाद कितनी मेहनत करते हो वो आपको सफल होने की, अ, गारंटी देगा कि हाँ भाई मैंने इतनी मेहनत की है तो मैं तो सफल हो जाऊंगा। ठीक है, तो चलो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहो, खुश रहो, God bless you, keep learning, keep sharing.